नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, अगर आप पैसा बाजार डॉट कॉम से उनका जो ऑफिशियल मेंबरशिप है अगर आप लेते हैं या सिविल के ऑफिशियल साइट से अगर आप लेते हैं तो आपको इसमें क्या-क्या देखने को मिल सकता है, कितनी आपके लोग हेल्प करते हैं, आज हम पूरा डिटेल्स आपको बताने वाले हैं। अगर आपकी सिविल में कोई दिक्कत हुआ है या आप भी कोई डिफ़ॉल्ट किए थे, पेमेंट कर दिए हैं, तो आपको क्या बेनिफिट मिल सकता है, आज इसका पूरा प्रोसेस आपको हम बताने वाले हैं। तो मेरी आपसे विनती है कि आप इस वीडियो को स्किप न करके शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना, मुझे लाइक करके सपोर्ट करना। चलिए बात करते हैं टॉपिक के ऊपर। दोस्तों, Paisa Bazaar dot com, bank Bazaar dot com, credit मंत्री, ये जो अलग-अलग साइटें हैं, आपका सिविल सिविल की ऑफिशियल साइट, यहाँ पे आप देखते हो तो आपको पैड करके एक आपके एक ऑफिशियल जो है आपको एक मेंबरशिप मिलता है। जैसे कि उसमें क्या होता है कि अगर आप ए मेंबरशिप पेमेंट, जैसे कि आपको किसी का एक हज़ार है, किसी का बारह सौ है, किसी का पाँच सौ है, किसी का आठ सौ निन्यानवे है, सबका अलग-अलग है। तो यहाँ से लेने से आपको क्या बेनिफिट है, पहले आप बेनिफिट जान लो। बेनिफिट आपको ए है, मान लो आपने एक कंपनी से, जैसे कि आपने बजाज से एक लाख रुपीस का लोन लिया था और मान लो आपने दस से बारह एम आई पे किया और आप क्या किए कि बारह बाकी का एक दो एम आई आप पेमेंट नहीं कर पाए, तो वो लोग सिविल में राइट ऑफ कर देते हैं अगर आप रिकवरी नहीं कर पाए तो। तो बाद में आपको अगर लगा कि मुझे लोन लेना है और मैं पेमेंट कर दूंगा तो मेरा जो वहाँ से जो राइट ऑफ लगा है सिविल में वो रिमूव हो जाएगा। बट वो जल्दी रिमूव नहीं होता है, तो आप लोग सोचते हो कि मैं क्या करूँ, कॉल करते हो तो वहाँ से बोला था कि आपको यहाँ से रिक्वेस्ट कर दिया गया, हो जाएगा। कभी-कभी लोन आपका क्लोज हो गया, आपने पूरा पेमेंट कर दिया, बट आपके सिविल में एक्टिवेट शो करता है, आप इससे परेशान होते हो कैसे ये क्लोज होगा। तो यहाँ पे अगर आप मेंबरशिप ले लेते हैं तो आप अगर उस पर कॉल करेंगे, अगर आप जो है प्रूफ करेंगे या उनको आप अपना बैंक का स्टेटमेंट या आप उनको अपना जो है जो पेमेंट किया है उसकी आप पूरा डिटेल्स उनको शेयर करेंगे, तो उस बिहाफ पे वो लोग वहाँ पे अपडेट करते हैं। इसके लिए खुद ही वो आपके सिबिल को इम्प्रूव करवाने में, Increase करवाने में, गलत एंट्रियों को रिमूव करवाने में हेल्प करते हैं। ये बातें बिल्कुल सत्य है, बिल्कुल राइट है, क्योंकि ये चीज़ें मैंने खुद रिसर्च किया था जो कि ये लोग इस पर अच्छा काम करते हैं। अब ये सवाल आ गया है कि हम किसका मेम्बरशिप लें, पैसा बाजार डॉट कॉम का लें या CIBIL SCORE का जो ऑफिशियल मेंबरशिप वो लें, कौन सा लें। देखिए, पैसा बाजार डॉट कॉम एक बड़ी कंपनी है और आज के टाइम से नहीं, बहुत टाइम से काम कर रही है। और अपने इंडिया में आपको पता है कि अक्षय कुमार जी इसका प्रचार किए थे, आपको मालूम होगा कि टीवी पे कुछ एड शो आए तो काफ़ी ऐसे स्टार लोग हैं जो कि इसका प्रचार किए थे, काफ़ी फेमस लोग थे। तो Paisa Bazaar dot com, bank Bazaar dot com जो कि एक मिलती जुलती है, दोनों का काम सेम ही है, तो आप जो है इसमें से किसी का भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप भी डिफ़ॉल्ट किए हैं या आप जो है पेमेंट कर दिए, आपका लोन अगर एक्टिवेट है या आपने कहीं भी ओनली लोन के लिए थोड़ा से चेक किया और इंक्वायरी फालतू आगे रिमूव नहीं हो रही है, तो आप जो है अगर इनका जो है ऑफिशियल अगर लेते हैं पेड मेंबरशिप, तो इससे आपको इतना बेनिफिट होगा कि जो फालतू की चीज़ें रहेगी ये लोग सच्ची में हकीकत में ये लोग रिपोर्ट करके आपका सही करवाने में हेल्प करते हैं। तो काफ़ी हद तक ये चीज़ आपके लिए सही है। अब नुकसान की बात करूं तो नुकसान इसमें बहुत कम है। नुकसान इसलिए कम है कि अगर मान लो आप टाइमली रीपेमेंट कर रहे हैं, कोई डिफ़ॉल्ट नहीं किए हैं, तो आपका टाइमली रीपेमेंट होगा, आपका CIBIL अपडेट होगा, तो इससे लेने से कोई बेनिफिट नहीं है। बट आज के टाइमिंग में काफ़ी लोग जो है इसको लिए हैं और काफ़ी लोग अपना सिबिल इंप्रूव करवाए हैं। तो इसमें क्या होता है कि इनका एक ऑफिशियल टीम होता है जो कि इस चीज़ के लिए खुद ही वो उस पर काम करती है और अलग नंबर भी आपको मिलता है, तो ये लोग खुद ही इसको मैनेज करते हैं। तो आप लोग ज़रूर इसको अगर लेना चाहते हैं ले सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। आपकी सिबिल में अगर कोई गलती हुई है तो सुधार कर सकते हैं और कोई गलती नहीं है तो आप इसे नहीं ले सकते हैं। ये मेरा रिव्यू था जो मैं आपको शेयर किया हूँ, आपको बताया हूँ। अगर आप मुझे कमेंट करोगे कि इसका कैसे लेते हैं, कहाँ से मिलता है, तो इस पर एक वीडियो और ला दूंगा। ओनली मैं ये वीडियो इसलिए बनाया हूँ कि काफ़ी सारे मेरे पास सवाल आए थे जो इसके बारे में शेयर किया हूँ। तो वीडियो कैसा लगा लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।